और बच्चा लोग कैसे हैं आप सब? आज सीखते हैं कुछ नई सी ट्रिक। गर्मियों का टाइम है, ऐसे में फ्रिज में बिल्कुल भी जगह नहीं होती। ड्राई फ्रूट हमें चाहिए ही होता है और लॉकडाउन चल रहा है तो हमें काफ़ी सारी चीज़ें घर में लाके रखनी पड़ती हैं। इस समय ड्राई फ्रूट हमारी सेहत के लिए अच्छे भी हैं। दवाइयों के खर्चे से तो अच्छा है सेहतमंद अच्छी अच्छी चीज़ें खाएं। तो ड्राई फ्रूट हम लेके तो रखते हैं, गर्मियों में हम रखते हैं तो उनमें कीड़ा या फंगस सी लग जाती है। ऐसे में ड्राई फ्रूट इतना महंगा होता है, नुकसान हो जाता है, उसका क्या करें? फ्रिज में इतनी जगह नहीं होती कि कैसे रखें फ्रिज में। चलिए चलते हैं आज ड्राई फ्रूट को कैसे रखें, स्टोर करें कि बाहर भी वो बिल्कुल फ्रेश रहे, अच्छा रहे। वैसे तो ड्राई फ्रूट में आप दालचीनी का टुकड़ा या ये मोटी वाली डोडा काली मिर्च, डोडा बड़ी इलायची, वो आप रख सकते हैं जिससे इसमें कोई भी कीड़ा ना लगे। लेकिन ड्राई फ्रूट में इन चीज़ों से थोड़ी सी स्मेल सी आ जाती है। स्मेल आती है तो कई बार बच्चे खाने की कोशिश नहीं करते। तो मैं यहाँ पर आपको ट्रिक बताती हूँ। ड्राई फ्रूट के अंदर आप बताशे रखिए। ये बताशे मार्केट में इजीली आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाएंगे। ड्राई फ्रूट में अगर आप बताशे रखेंगे, ड्राई फ्रूट सीलेंगे भी नहीं और बिल्कुल फ्रेश रहेंगे, उसमें कोई कीड़ा नहीं लगेगा। ये ट्रिक आप अपना कर देखिए, इसे फॉलो कर कर ज़रूर देखिए। यहाँ बारी आती है इमली की। इमली हमें रोज़ रोज़ तो नहीं लगती है, लेकिन कई घरों में मैंने नोटिस किया है कि इमली का पल्प मार्केट से आप ले आते हो, उसमें काफ़ी सारे केमिकल होते हैं, प्रिजर्वेटिव होते हैं। तो प्लीज़ आप कभी भी मत खरीदिए, या तो इमली यूज़ मत कीजिए या फिर ये टाइप की बॉटल आप बिल्कुल मत खरीदिए। आप तो नॉर्मल इमली लीजिए अगर आपको इमली का ज़रूरत पड़ती है। तो इमली को अगर ज़रूरत पड़ती है तो इस तरीके से आपको मार्केट से लेनी होती है। या तो आप गुठलियों वाली लेते हो, उसे खुद गुठलियों को साफ़ कर देते हो, या फिर गुठलियाँ निकली हुई भी आपको मार्केट से मिलती है। उसे हम साल भर साल भर हम इस इमली को कैसे रखें, यहाँ मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए, एक कांच का जार ले लीजिए, कोई प्लास्टिक का नहीं, स्टील एल्यूमिनियम का नहीं, कांच या चीनी मिट्टी का जार ले लीजिए। नीचे खूब सारा नमक डाल दीजिए और ये जो इमली है इसे अलग करते करते इसी के अंदर भरते जाइए। इमली के लड्डू कैसे बनाए जाते हैं, जब मन करे उस लड्डू को पानी में डालें, घोलें और चटनी आपकी तैयार। ये रेसिपी मैंने masala kitchen पे काफ़ी टाइम पहले डाली है, आप उसे भी देख सकते हैं। बीच-बीच में भी इसमें नमक डालते जाइए, जिससे आपकी ये इमली बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अभी देखिए आधी मैं डाल पाई हूँ, आधा किलो एक जार में, आधा किलो मैं दूसरे जार में भी डाल दूंगी। और ऊपर से भी इस तरीके से नमक डालिए, कभी कोई कीड़ा नहीं लगेगा, ना ये मॉइस्चर पकड़ेगी, कुछ भी नहीं होगा। ये देखिए इस तरीके से ये इमली बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। देखा ना आपने, इस तरीके से। बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, इसे फॉलो ज़रूर कीजिए। कई बार बारिश आती है तो हम परेशान हो जाते हैं। लॉकडाउन के टाइम हम सब्जियाँ बहुत मुश्किल से ख़रीद रहे हैं। सुबह नौ बजे के बाद हमें कोई सब्जियाँ ही नहीं मिल रही। सब्जियाँ मिलती हैं, बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। ऐसे में हमें चाहिए भी ज़रूरी होता है। घर में धनिया है, पुदीना है, मीठी नीम है, कैसे इन्हें स्टोर करें सही तरीके से कि वन वीक तक चल जाएं, थोड़ी-थोड़ी हमें यूज़ हो, ख़राब ना हो। चलिए यहाँ मैं दिखाती हूँ। अक्सर सब सब्जियों को तो धोना हम भूलते ही नहीं हैं। आजकल सारी सब्जियों को प्रॉपर तरीके से हम धोते ही हैं, तो वो धोना तो मैं नहीं दिखा रही हूँ, धो तो मैंने लिया है अच्छे से। अब उसके बाद इसे अच्छे से पोंछिए ज़रूर। पोंछेंगे नहीं ना, इसके अंदर मॉइस्चर होगा तो ये आपका जल्दी ख़राब हो जाएगा। इतना महंगा हम लेते हैं लेकिन जल्दी से ख़राब हो जाता है। इसे अच्छे से टॉवल से पोंछ लीजिए। अगर आपको ज़्यादा पानी पानी लगता है तो हवा में थोड़ी देर रख लीजिए फैन के नीचे। अब इसे हमें रखना कैसे है, खास बात है ये। कोई भी अखबार पेपर, न्यूज़पेपर ले लीजिए, या फिर इस टाइप का जो नॉर्मल बैग्स आते हैं हमें मार्केट से मिलते हैं, उन बैग्स के कपड़े को आप कट कर लीजिए और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा सा पीस आप रखिए अलग-अलग तरीके से, जैसे डेली हमें कितना धनिया लगता है उस हिसाब से। ये देखिए, इस ट्रिक से आपके थोड़े से धनिया, मतलब एक गड्डी जो आप ले रहे हो, पूरा वन वीक आपका चल जाता है और बहुत ही आराम से हम सब कुछ बना सकते हैं। धनिया होता है, पुदीना होता है, मीठी नीम होती है, तो हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है। तो इस तरीके से आपको जितना लगता है उस हिसाब से आप रख लीजिए। एक किसी बॉक्स में रख दीजिए जिससे जगह भी कम गिरेगी और बहुत ही अच्छे से रह पाएगा। इसी तरीके से देखिए ये पुदीना है। पुदीना आज मेरे पास थोड़ा सा है, अगर ज़्यादा होता तो उसे भी मैं इसी तरीके से रखती, पर क्योंकि थोड़ा है तो मैं इसे इसी तरीके से पोंछ के लपेट के रख देती हूँ। लेकिन इसे अच्छे से पोंछ ज़रूर लीजिए या हवा में इसे सुखाइए, वरना ये ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, एक ही दफ़ा आप करी लीव्स इतनी सारी ले लेते हो और ये बिल्कुल बिना कलर ख़राब किए इसे अच्छे से आप रख सकते हो। ये देखिए, मैं इस तरीके से डंठल तोड़ती जाती हूँ और काफ़ी दिनों तक इन्हें यूज़ करती हूँ। घर में ऐसे जूस बनाते हैं या जो भी अपन सूप बनाते हैं, दाल में या किसी हरी चटनी में, सभी में इसको यूज़ किया कीजिए। करी लीव्स हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बेहद अच्छी होती है। इसे ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया कीजिए।
ये वेट लॉस में भी हमें मदद देती है। कोई नमकीन चिवड़ा, आप भेल कुछ भी बना रहे हैं तो इसे सेक के क्रिस्पी करके डालिए, उसका स्वाद सौ गुना बढ़ जाता है। ये देखिए खूब सारी है, मैं इसे कैसे रख रही हूँ देखिए। कई बार मैं इसे ड्राई करके भी रखती हूँ, मैंने आपको कई बार पहले भी बताया है, बिल्कुल छाया में सुखा के रख देती हूँ तो वो हमें काफ़ी यूज़ होता है। पर यहाँ मैं आपको ताज़ी कैसे हमें हर टाइम मिले वो भी मैं बता रही हूँ। इसे भी आप बहुत अच्छे से पोंछ लीजिए, इसी तरीके से आप फोल्ड भी कीजिए। इसे भी जैसे आपको डेली में कितनी लगती है उस हिसाब से आप अपने हिसाब से रखते जाइए। ऐसा करने से होगा ये ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आठ से दस दिन, बारह दिन आप जितने दिन रखना चाहें ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो बच्चों कैसी लगी ये ट्रिक्स? ये छोटी-छोटी ट्रिक्स आपको कैसी लगती हैं मुझे कमेंट करके आप बताते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं मोटिवेट होती हूँ, आपके लिए अच्छे-अच्छे वीडियो बनाने के लिए तैयारी करती हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।